दोस्तों आप सभी को राम राम। बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे देने जा रहा हूँ कि अमेरिका का जो बैंकिंग इंडेक्स है, जैसे कि हमारा निफ्टी बैंक आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, वैसे अमेरिका का है DOW JONES US bank index. तो ये चीज़ देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि अगर आपके देखिएगा बैंकिंग प्रणाली, आपकी बैंकिंग इंडेक्स अच्छी परफॉर्म कर रही है तो कहीं ना कहीं इसका ओवरऑल वर्ल्ड मार्केट पे भी इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन अमेरिका क्योंकि एक सुपर पावर है तो यहाँ के बैंकों में जब प्रेशर आता है, यहाँ के बैंकों में अचानक से गिरावट आती है, तो ये पूरे ग्लोबल मार्केट को पैनिक क्रिएट कर देती है। अब क्या हुआ है पहले मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको जो गिरावट दिखाने जा रहा हूँ, जो मैं आपको गिरावट दिखाने जा रहा हूँ, वो गिरावट है यहाँ पे 2.1, देखिए 2.71% की, यानी कि अप्रॉक्स अप्रॉक्स आप ये कह सकते हैं 3% तक देखिएगा अमेरिका का बैंकिंग इंडेक्स डूब चुका है, गिर चुका है, अचानक से गिरा है। क्योंकि इतना तो तब भी नहीं गिरा जब देखिएगा इन्फ्लेशन का डेटा आया था। तो अचानक से ऐसा क्या हो गया, बैंकों को कोई बड़ी प्रॉब्लम आई है, बैंकों को कोई दिक्कत हुई है, दैट्स वाई देखिएगा तब ऐसा, जैसे निफ्टी बैंक आप समझ लीजिए 2% गिर जाए, 2.5% गिर जाए तो एक बहुत बड़ी बात होगी। तब आप ये कह सकते हो कि निफ्टी बैंक में कोई प्रेशर आया है, कोई ऐसा बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड कोई अपडेट आया है, खबर आई है। और मैं इसके साथ साथ मैं दिखाता हूं आपको कि ना केवल यहां पे अमेरिका का बैंकिंग इंडेक्स डूबा है, यहां पे टॉप क्वालिटी जो बैंक है अमेरिका के, टॉप क्वालिटी बैंकों में भी काफी गिरावट है। तो मैं एक एक करके आपको दिखाता हूं कि अमेरिका के टॉप क्वालिटी बैंक, तो आप समझ सकते हैं बैंक ऑफ अमेरिका की मैं बात कर रहा हूं। बैंक ऑफ अमेरिका का देखिएगा जो स्टॉक है वो आपको 1.57% गिरा हुआ देखने को मिल रहा है। ये डेटा कब का है, रात का डेटा है और आपको भी पता है इसके इंपैक्ट आपको फर्दर वीक में देखने को मिलेंगे। ये भी आपको याद रखना है कि फर्दर वीक में ही इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो बैंक ऑफ अमेरिका जैसा देखिएगा यहाँ पे जो एक टॉप क्वालिटी का बैंक है, फिर अगर आप देखेंगे यूएस बैंक ऑफ, यूएसबी बैंक, तो आप समझ सकते हैं ये भी टॉप क्वालिटी का बैंक है, यहाँ पे भी आपको 1% के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। फिर अमेरिका में जो एचडीएफसी बैंक का एडीआर है वो भी देखिएगा डाउन है, आप देख सकते हो आईएनआर में भी डाउन था, ये भी आपको पता है जब लास्ट ट्रेडिंग सेशन हुआ था फ्राइडे को। तो अब बेसिकली देखते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि अमेरिका के बैंक्स में अचानक से क्या प्रॉब्लम आ गई, और अमेरिका के बैंक्स में अगर प्रॉब्लम आई है तो वो कहीं ना कहीं उनके देखिएगा आ, आने वाले दिनों के लिए फर्दर बैंक के जो, आ, जो भी इंफॉर्मेशन आने वाली है उनके लिए अच्छी बात नहीं है। तो बेसिकली देखिएगा DOW JONES में भी आपको काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, स्टॉक काफ़ी तेजी से गिरे अचानक से। देखिएगा यहाँ पे तेजी से शार्प फॉल देखने को मिला। क्योंकि अगर आप फ्राइडे की मॉर्निंग को देखेंगे तो DOW JONES प्लस में था, ये आप सभी जानते हो, नैस्डैक भी प्लस में था, ये भी जानते हो। थर्सडे की नाइट में भी अगर आप देखोगे तो नैस्डैक में काफी अच्छी पॉजिटिविटी देखने को मिल रही थी। बट अचानक से क्या हुआ आपको पता है, स्टार्ट हो चुका है, अप्रैल मंथ आ चुका है और स्टार्ट हो चुका है Q1 क्वार्टर के रिजल्ट, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 25 के फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट स्टार्ट हो चुके हैं। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे है Q1 के रिजल्ट, कौन ऐसे रिजल्ट आ गए जिससे सारे बैंक गिर गए, तो आपको ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा थोड़ा सा नीचे कि US stock fell on Friday night. आपको पता है रात में ही अचानक से गिराव शार्प शार्प फॉल आया है। तो JP Morgan Chase and other big bank kicked off earning season with their first quarter. तो आपको पता है कि यहाँ पे अमेरिका के बैंकों के रिजल्ट आए जिसमें टॉप बैंक के रिजल्ट आए, और आपको पता है कि ये रिजल्ट कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन से कम आए होंगे। और ये अगर टॉप लेवल जैसे HDFC बैंक के लास्ट क्वार्टर में रिजल्ट कम आए थे तो लगातार सारे बैंकों के रिजल्ट आने के बाद वो बैंक गिरे थे और निफ्टी बैंक भी उतना ही गिरा था, और ये आपको पता होनी चाहिए बात। तो ऐसे ही यहाँ पे भी JP Morgan Chase other big bank के देखेगा जो क्वार्टर फर्स्ट का पहला रुझान आया, जिस कारण से नैस्डैक, DOW JONES और देखेगा जो बैंकिंग इंडेक्स ऑफ अमेरिका है वो तेजी से गिरा, और एक तरीके से आप कह सकते हो दो परसेंट तीन परसेंट की गिरावट बड़ी गिरावट होती है। तो यहाँ पे हुआ क्या कि अमेरिका लार्जेस्ट बैंक यानी कि अमेरिका के सबसे बड़ा बैंक जो है जेपी मॉर्गन, जेपीएमसी, तो जेपीएम, तो आप समझ सकते हैं कि अमेरिका का सबसे बड़ा bank, largest bank reported first quarter, पहले क्वार्टर की अर्निंग आई जिसमें नेट इंटरेस्ट इनकम आई 23 बिलियन डॉलर, जो कि एनालिसिस के देखिएगा एक्सपेक्टेशन से कम होके आई थी, and a decline from the prior quarter, और पिछले क्वार्टर से भी कम होके आई थी, यानी कि पिछले क्वार्टर से खराब रिजल्ट आए और इस बार एक्सपेक्टेशन से कम रिजल्ट आए, और ये अमेरिका का टॉप लेवल का बैंक है, तो अदर बैंकों के रिजल्ट कैसे आने वाले होंगे ये अमेरिकन देखेगा जो इंडेक्स है, बैंकिंग इंडेक्स है, उसने अनुमान लगा लिया। दैट्स वाई देखिएगा अमेरिकन के बैंकों में तेजी से देखिएगा यहाँ पे गिरावट देखने को मिली और अमेरिका के बैंकिंग इंडेक्स में 2 से 3% की आपको गिरावट देखने को मिल रही है। तो इस कारण से देखिए आने वाले देखिएगा वीक में काफी उथल पुथल आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि अगर अमेरिका के बैंक वीक होंगे तो उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं इंडियन बैंक्स पे भी पड़ेगा। तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, सेव करिए वीडियो को और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। राम राम।